हे फूडीज, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए मुंबई की एक स्पेशल रेसिपी। ये है बड़ा पाव पराठा। ये रेसिपी सुनने में जितनी यूनिक है, बनाने में उतनी ही टेस्टी और आसान। तो फिर तैयार हैं आप कुछ नया बनाने और कुछ नया खिलाने के लिए? तो स्वागत है आपका मेरे चैनल Moodie Foodies में। मैं हूं सोनल, आपकी दोस्त। अगर आपको मेरे चैनल पे रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा अपनी फ्रेंड्स के साथ ज्यादा से ज्यादा। चलिए फ्रेंड्स, आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ सबसे पहले लिए है मैंने दो उबले हुए आलू, इनको मैंने मैश कर लिया है और अब इसके अंदर मिलाते हैं कुछ मसाले। तो इसमें मैंने सबसे पहले ऐड किया है नमक, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और डाला है थोड़ा सा गरम मसाला और डाला है हरे धनिया के पत्ते और इनको अच्छे से मिक्स कर लिया है। चलिए अब इसका तड़का तैयार करते हैं। लेना है तड़का पैन और उसके अंदर डालना है दो चम्मच के करीब ऑयल और उसके अंदर हमें हरी मिर्च को फ्राई कर लेना है सबसे पहले और इसको रख लेना है एक साइड। इसका यूज हम रेसिपी में लास्ट में करेंगे। और अब इसी ऑयल में डालेंगे हम राई के दाने। राई के दाने जब चटकने लगेंगे तब इसके अंदर हम डालेंगे हरे हरे करी के पत्ते और डालेंगे थोड़ी सी हल्दी। बस हमारा तड़का तैयार है और इसको हमें लगाना है जो हमने आलू मैश करके रखे थे। और अब आलूओं को मिक्स कर लेंगे खूब अच्छी तरीके से, जिससे तड़का पूरे आलूओं में खूब अच्छे से मिक्स हो जाए। ये था रेसिपी का पहला स्टेप। चलिए अब चलते हैं अगले स्टेप की तरफ। यहाँ मैंने लिए है दो चम्मच भुना हुआ बेसन, जिसको मैंने तवे पर ही दो तीन मिनट रोस्ट कर लिया था और उसके अंदर मैं डाल रही हूँ नमक, हल्दी और गरम मसाला और डाल रही हूँ थोड़ा सा ऑयल और हल्का सा दो चार बूंद पानी की बूंदे और इसको मैं अच्छे से इसका भी पेस्ट बना ले रही हूँ। और अब बनाएंगे इस रेसिपी के लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्पाइसी चटनी। तो इसको हमें ग्राइंड नहीं करना है, इसे हमें बस हल्का सा कूटना है। तो इसके लिए लिए मैंने चार पांच कली लहसुन, हरी मिर्च कटी हुई और दो तीन कश्मीरी लाल मिर्च हमने साबुत ली है और इसको हम खल्लड़ में बस हाथ से ही कूटेंगे। दो तीन मिनट की मेहनत से ही हमारी बहुत ही स्पाइसी टेस्टी चटनी तैयार हो जाती है। इसका यूज हम आगे रेसिपी में देखिए कैसे करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है आटे की एक लोई। आप कितना भी बड़ा पेड़ा या अपने साइज के अकॉर्डिंग जो आपको पसंद हो आप ले सकते हैं। इसकी मुझे थोड़ी सी रोटी थिक बेलनी है। ये देखिए इसकी थिकनेस जो नॉर्मल रोटी होती है उससे थोड़ी सी ज्यादा रखनी है, जिससे कि हमें इसके अंदर फिलिंग जो करें वो अच्छे से टिक जाए और रोटी हमारी फटे भी नहीं। तो इसके ऊपर मैं अप्लाई कर रही हूँ घी, आप चाहे तो ऑयल भी यूज कर सकते हैं। और अब जो हमने आलूओं की फिलिंग तैयार करी थी उसका हमें एक बड़ा सा बॉल लेना है और इसके सेंटर में प्लेस कर देना है और इसको हम उंगलियों से दबा दबा करके फ्लैट कर ले रहे हैं। और उसके ऊपर हम एक चीज और अप्लाई करेंगे जो हमने बेसन का पेस्ट बनाया था, तो इसको भी हम इसके ऊपर अप्लाई कर दे रहे हैं, खूब अच्छे से स्प्रेड कर दे रहे हैं। अब देख रहे हैं हम इसके ऊपर कितनी सारी लेयर्स लगा रहे हैं और लास्ट लेयर लगाएंगे हम ये स्पाइसी वाली चटनी की, जो कि हमने हाथ से कूट करके बनाई है। यकीन जानिए इसका इतना यूनिक और अच्छा टेस्ट आएगा कि आप भूल नहीं पाएंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा।
तो चलिए तीसरी लेयर के बाद हम चौथी लेयर लगा रहे हैं चीज़ की। आप चाहे तो स्लाइस भी रख सकते हैं या मैंने प्रोसेस चीज़ को कद्दूकस कर लिया था। और उसके ऊपर मैं डाल रही हूँ हरी धनिया के पत्ते और थोड़ा सा आटा मैं अलग से छिड़क रही हूँ जिससे कि बाइंडिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं हो। तो चलिए अब इसको मैं बाइंड करना शुरू करती हूँ और मैंने इसको एक पोटली सी बना लेनी है। इसको हर तरफ से आटे को हम उठाते जाएंगे और जैसे हम कचौड़ी फिल करते हैं ना, ठीक वैसे ही बस थोड़ी सी आप ये मान के चलिए थोड़ी सी बड़ी कचौड़ी है और इसका बन गया है पराठा। तो इसको मैं रोल कर ले रही हूँ हाथों से और इसको मैं फ्लैट कर ले रही हूँ क्योंकि इसके अंदर फिलिंग हमने बहुत सारी भरी है, तो इसको बहुत केयरफुली आपको डील करना है। गेहूं के आटे से बना बिना पाव का बड़ा पाव पराठा चलिए अब बेलने के लिए एकदम तैयार है। इसको हाथ से ही दबा करके हमें सबसे पहले इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेना है और अगर जरूरत लगे तो बेलन से हम इसको थोड़ा सा और बेल सकते हैं। तो बहुत केयरफुली हमें इसको बेलना है क्योंकि फिलिंग हमारी बाहर नहीं निकलनी चाहिए। तो चलिए हल्का सा गर्म मैंने तवा पहले से ही कर रखा है। यहाँ मैं लोहे के तवे पर ही सेक रही हूँ, मैं कोई भी नॉन स्टिक का यूज नहीं कर रही हूँ। एक साइड से पराठा सिक जाए तो इसको हम पलट देंगे और दूसरी साइड से भी खूब अच्छा सा सेक लेंगे। चलिए दूसरी साइड से भी पराठा हमारा खूब अच्छे से सिक गया। अब हम इसके ऊपर अप्लाई करेंगे घी। यहाँ मैं घी यूज कर रही हूँ, आप चाहें तो कोई भी ऑयल यूज कर सकते हैं जो आप रेगुलर यूज करते हैं। तो खूब अच्छे से घी हमें थोड़ा सा ज़्यादा अमाउंट में लगाना है और इसको मैं पलट करके दूसरी तरफ भी खूब अच्छे से घी को अप्लाई कर ले रही हूँ। ये आपके ऊपर है, आप कितना घी लगाना चाहते हैं। आप चाहते हैं तो इसको बटर में भी सेक सकते हैं, पराठा और भी टेस्टी बनने वाला है। इस पराठे को हमें थोड़ा नॉर्मल पराठे से ज़्यादा सेकना है और हमें इसको बहुत अच्छा सा क्रिस्पी करना है और खूब अच्छा सा कलर हर तरफ आ जाए, अच्छे से सिक जाए, तब तक हमें इसे थोड़ा सा दो चार बार पलट कर इधर उधर हर तरफ से खूब अच्छे से सेक लेना है कि पराठे का कोई भी पार्ट बिना सके ना रह जाए। यकीन जानिए ये पराठा इतना टेस्टी बनता है कि अगर आप जिसको भी सर्व करेंगे ना तो वो आपकी तारीफ किए बिना नहीं रह पाएगा। और जो भी रेसिपी को एक बार खा लेंगे ना, बार बार आपसे इसी रेसिपी को बनाने की डिमांड करेंगे। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा फ्रेंड्स के साथ में और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इस पराठे को पता है हम कैसे सर्व करेंगे। इसके ऊपर हम डालेंगे थोड़ा सा चीज जो हमने ग्रेट करके रखा था और उसके ऊपर हम डालेंगे हरा धनिया बारीक कटा हुआ। और जो हमने सबसे पहले तड़का पैन में मिर्चें फ्राई करके रखी थी उसका यूज हम यहाँ करने वाले हैं। देखने में कितना सुंदर लग रहा है पराठा और इसको हम सर्व करेंगे उसी तीखी वाली चटनी के साथ में जो हमने बनाई थी लहसुन, हरी मिर्च और लाल मिर्च की। बहुत ही टेस्टी लगता है ये कॉम्बिनेशन, एक बार आप जरूर ट्राई करिएगा। आप इस रेसिपी को बनाइए और कमेंट करके मुझे अपने एक्सपीरियंसेस जरूर से शेयर करिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगता है और अगर आपका सपोर्ट मिलेगा तो फिर कहने ही क्या है। और अगर आप चाहते हैं कि ऐसी कोई रेसिपी है जिसको बनाना बड़ा ही मुश्किल लगता है तो आप मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपको उस रेसिपी को बहुत ही ईजीएस्ट वे में आपको बना के वीडियो बताऊंगी जिससे आप उस मुश्किल रेसिपी को भी बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं। तो चलिए हम लोग अभी के लिए विदा लेते हैं और हम लोग मिलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी में। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करते ही रहिएगा, कमेंट करते रहिएगा और मेरे साथ बने रहिएगा मेरे चैनल Moodie Foodies के साथ में। Happy eating, take care.